लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस पार्टी ने madhya pradesh की सभी लोकसभा सीट पर प्रभारियों की नियुक्ति कर दी है। वहीं इंदौर लोकसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी ने shobha oza को प्रभारी बनाया है। shobha oza ने कहा कि कांग्रेस पार्टी इंदौर के लोकसभा चुनाव को बड़ी दमदारी से लड़ेगी और इस बार आश्चर्यजनक परिणाम सामने आएंगे। shobha oza ने भारतीय जनता पार्टी के इंदौर लोकसभा के 8 लाख से जीतने के दावा को खोखला बताया है। shobha oza ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने इंदौर लोकसभा से युवा और शिक्षाविद अक्षम बम को मैदान में उतारा है, जो इंदौर के विकास को लेकर समर्पित है। shobha oza से हमारे सहयोगी अशरफ मंसूरी ने खास बातचीत की।
इंदौर की लोकसभा सीट कांग्रेस पार्टी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि पार्टी ने अपनी वरिष्ठ नेत्री shobha oza को इसकी जिम्मेदारी दी है और यहाँ का प्रभारी बनाया है। इस वक्त shobha oza जी हमारे साथ मौजूद है। 1989 से लगातार बीजेपी इंदौर लोकसभा सीट जीत रही है, कितना टफ चैलेंज रहेगा?
देखिए, इंदौर एक हार्डकोर बीजेपी कॉन्स्टिट्यूएंसी मानी जाती है और 89 के पहले ज़रूर कांग्रेस के नेता यहाँ जीतते रहे। पीसी सेठी जी जैसे बड़े नेताओं ने इंदौर को रिप्रेजेंट किया है, जो कि देश के होम मिनिस्टर भी रहे, मुख्यमंत्री भी रहे madhya pradesh के। उसके बाद लगातार इंदौर सीट एक चैलेंज बनी हुई है हमारे लिए। पर कुछ भी पॉलिटिक्स में इम्पॉसिबल नहीं होता है और उलटफेर होते रहते हैं। और इस बार बहुत अच्छा कैंडिडेट हमने दिया है, एक नया फेस है, यंग लड़का है जिसमें कुछ कर गुजरने की एक आत्मशक्ति है। तो ऐसे में मैं समझती हूँ कि कांग्रेस का कार्यकर्ता भी, हर कार्यकर्ता इसको एक चैलेंज के रूप में देखेगा और लेगा और लड़ाई लड़ेगा और हम ये सीट जीतेंगे।
जी, क्या माना जाए, क्या कारण रहा कि इतने सालों से लगातार कांग्रेस पार्टी इस लोकसभा सीट पर पिछड़ रही है? कुछ रीज़न होंगे इसके भी।
देखिए, जितनी मेरी राजनीतिक समझ है, गलती हमसे हुई थी जब फ्री फॉर ऑल नगर निगम में हमने किया था और जिसके कारण नगर निगम हमने हारी और उसके बाद लगातार नगर निगम भी हम हारते आ रहे हैं। और जब नगर निगम हारते हैं तो निश्चित ही पार्षद जो होता है, वो जो सबसे छोटी कड़ी है शहरों में, वो जनता उससे सीधी जुड़ी रहती है। और जब बीजेपी के निश्चित ही जब पार्षद रहेंगे तो जनता ज़्यादा उससे जुड़ी रहेगी, तो उनके रोज़मर्रा के काम वही लोग करते हैं, तो इसलिए झुकाव थोड़ा उस तरफ हो जाता है। पर हाँ, ये लोकसभा का चुनाव है और लोकसभा के चुनाव में मुद्दे बिल्कुल अलग हैं। और ये जो दौर चल रहा है पूरे देश में, इसमें आज हर व्यक्ति को बहुत सोच समझ के अपना वोट देना पड़ेगा, क्योंकि ये निश्चित करेगा कि देश का आगे भविष्य क्या रहेगा। क्या हम एक लोकतंत्र से एक तानाशाही की ओर बढ़ेंगे और एक तानाशाह सरकार को हम चाहेंगे, या इस देश जो कि अपने लोकतंत्र के लिए जाना जाता था वो लोकतंत्र को हम बरकरार रखेंगे। आज प्रश्न वो है। आज प्रश्न है कि हमारे देश का किसान क्या अपनी ज़मीन और अपनी मेहनत के जो फसल उगाता है, क्या उसकी मेहनत का उसको पैसा मिलेगा कि उसकी ज़मीन सरकार उससे छीनेगी। आज प्रश्न इस बात का है कि नवयुवकों को रोजगार मिलेगा कि नहीं मिलेगा। आज प्रश्न इस बात का है कि महंगाई कम होगी कि नहीं होगी, महिलाओं को सुरक्षा मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो ये तमाम प्रश्न आज जनता के सामने हैं। तो मैं समझती हूँ कि जनता चुप है, जनता मौन है और जनता बहुत सोच समझ के वोट देगी और जब जनता सोचेगी तो निश्चित ही वो पाएगी कि ये सरकार इस बार हमें बदलनी है।
दीदी, लगातार आंकड़ों की बात हो रही है, बीजेपी लगातार दावे कर रही है कि इस लोकसभा चुनाव में इंदौर से 8 लाख से ज़्यादा मतों से बीजेपी जीतेगी। कांग्रेस पार्टी इसको किस तरह से देख रही है, क्योंकि पिछला चुनाव भी 5 लाख से ज़्यादा के वोटों से कांग्रेस पार्टी हार चुकी है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो 400 पार का मोदी जो नारा दिया जा रहा है, वो कहीं ना कहीं इंदौर की जो भारतीय जनता पार्टी उसे सार्थक करने की बात भी कर रही है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के नेता बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बहुत बड़े बड़े आंकड़े गिनाते हैं। मैं तो उनको चैलेंज देती हूँ, कभी 8 लाख से हम नहीं हारे तो क्या ये नारा देने वाले नेता अपने पद से इस्तीफा देंगे या राजनीति से त्याग करेंगे? ये ऐसी बड़ी बड़ी बातें जब मैं मेयर लड़ी थी तभी भी इनने कही थी, तब इन्हीं नेताओं ने नारा कहा था कि 1 लाख से नहीं हारी तो हम अपना मंत्री पद छोड़ देंगे। उसके बाद क्या हुआ, क्या मंत्री पद उनने छोड़ा? तो ये सब बोलने की बातें हैं, ये सब एक जिसे कहना चाहिए एक परसेप्शन बनाने का एक औजार है, जिससे कि लोगों की सोच में ये आए कि अरे कांग्रेस कहीं भी लड़ाई में नहीं है। ठीक है, अगर वो गलतफहमी में रहना चाहते हैं, 8 लाख से वो कह रहे हैं कि वो जीतेंगे, तो जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन चर्चा करेंगे।
जी, तो इंदौर लोकसभा सीट की बात करें तो कहीं ना कहीं बीजेपी का अभेद किला बन चुका है। 89 से हम देख रहे हैं कि लगातार बीजेपी चुनाव जीती, तो इस अवैध किलों को भेद पाएगी क्या कांग्रेस पार्टी इस बार?
देखिए, मैंने कहा ना कि स्पोर्ट्स में और राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं है। जो बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, हमने उनको भी औंधा मुंह गिरते देखा है, उन लोगों को भी, तानाशाह को भी गिरते देखा है। तो कोई बड़ी बात नहीं है। मैं मानती हूँ कि आसान नहीं है, पर असंभव नहीं है।
दीदी, एक बार फिर जो है कांग्रेस पार्टी का सामना प्रत्याशियों से नहीं है, बल्कि सीधे जो पीएम फेस है नरेंद्र मोदी से है, कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी के फेस पर ही चुनाव इस बार भी लड़ा जा रहा है। कांग्रेस पार्टी के लिए कितना मेहनती होगा, क्योंकि नरेंद्र मोदी के फेस के सामने जब भी चुनाव होता है तो कांग्रेस पार्टी हारती, तो इस बार का टफ चुनाव मानते हैं आप?
नहीं, आप बताइए ना, नरेंद्र मोदी जी के फेस के साथ ही पिछली बार भी हम असेंबली चुनाव लड़े थे, हम जीते थे। madhya pradesh में कांग्रेस की सरकार बनी थी, फिर खरीद फरोख्त करके इन्होंने अपनी सरकार बनाई। तो और कई राज्यों में, अभी हिमाचल का चुनाव भारतीय जनता पार्टी हारी, वहाँ भी नरेंद्र मोदी ही फेस थे। महाराष्ट्र में भी नरेंद्र मोदी ही फेस थे, तमाम साउथ में भी नरेंद्र मोदी ही, कर्नाटक में नरेंद्र मोदी फेस थे। तो क्या नरेंद्र मोदी का चेहरा नहीं हारता है क्या? नरेंद्र मोदी का चेहरा कई बार हारा है और बार बार हारा है। तो इसलिए ये कहना कि नरेंद्र मोदी का चेहरा रहे तो चुनाव नहीं हारेंगे, ये ऐसा नहीं है।
जनता मुद्दों की बात करना चाहती, चेहरों की बात नहीं करना चाहती है। जनता पूछ रही है कि आपको 10 साल इस देश ने दिए तो 10 साल में आपने क्या देश के नौजवानों को रोजगार दिलाया? क्या आपने करप्शन कम किया? क्या आपने काला धन की बड़ी बड़ी बातें करते थे कि वापस लाएंगे, वो तो छोड़िए, आपने इतना बड़ा घोटाला इलेक्टोरल बॉन्ड्स में कर दिया, आपने डी मोनेटाइजेशन के नाम पे देश में इतना बड़ा घोटाला किया, आप दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के अकाउंट फ्रीज कर रहे हैं कि वो चुनाव नहीं लड़ पाए। तो ऐसी स्थिति में कौन डरा हुआ है? राजा डरा हुआ है। जनता तो तैयार है राजा को पलटने के लिए।
क्योंकि खास रणनीति रहती है कि प्रत्याशियों को आगे न करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा ही आगे कर रही
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को जब जो सूट करता करती, क्योंकि वो मुद्दे पे चुनाव नहीं लड़ सकती। आज नरेंद्र मोदी स्वयं मुद्दों पे चुनाव नहीं लड़ सकते, तो धर्म की आड़ लेके चुनाव लड़ते हैं, वो पोलराइजेशन की पॉलिटिक्स खेलते हैं, क्योंकि उनको पता है वो मुद्दों की बात ही नहीं कर सकते। किस मुद्दों की बात करेंगे? 2 करोड़ रोजगार प्रति वर्ष देने का वादा करके 2014 में ही आए थे, आज हम 2024 में खड़े हैं। कितने करोड़ नवयुवकों को रोजगार मिला? जो रोजगार से लगे थे उनके भी रोजगार छीन लिए। आज बड़े बड़े जो IT sector के पढ़े लिखे बच्चे वो तक बेरोजगार घूम रहे हैं। आज देश में बेरोजगारी का यह हाल है कि दिन पर दिन नवयुवक आत्महत्या कर रहे हैं, किसान आंदोलन कर रहा है सड़कों पे, उसको अपने फसल का मूल्य नहीं मिल रहा, उसकी जमीनें छीनी जा रही है और बड़े बड़े सेठों, धन्ना सेठों को सौंपी जा रही है। महिलाएं सुरक्षित नहीं है, महंगाई बढ़ी हुई है, आज 2 जून की रोटी कमाना इम्पॉसिबल हो गया है। ऐसे में किस मुद्दों की बात कर रहे हैं? कोई मुद्दे की बात नहीं कर रहे हैं। ये केवल और केवल धर्म की राजनीति करके, पोलराइजेशन करके ये जीतना चाहते हैं, झूठ सच बोल के जीतना चाहते हैं। पर जनता देख रही, 10 साल से देख रही है कि कहाँ गए वो सब नेता जो बड़ी बड़ी बातें करते थे करप्शन की, आज पूरी तरह से करप्शन में डूबी हुई ये सरकार केंद्र में बैठी है। तो ये किन मुद्दों की बात करेगी? तो इसलिए केवल चेहरे की बात करेगी और कुछ नहीं।
है। दीदी, 2024 के लोकसभा चुनाव में देखने में आ रहा है कि सभी जगह जो है राम मंदिर की बात हो रही है, धारा 370 की बात हो रही है, कांग्रेस पार्टी का काउंटर क्या रहेगा?
देखिए, अगर ये राम मंदिर की बात कह रहे हैं तो राम मंदिर तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे बना है और जो सरकार आएगी वो बनाती। आज सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अगर वहां कांग्रेस की सरकार होती तो कांग्रेस की सरकार बनाती, और राजीव जी ने ताले खुलवाए थे। तो ये बिना कुछ करे वाहवाही लूटना में इनका कोई जोड़ नहीं है। और आज देश में आप देखिए ना, क्या इनने दिया, कितने IIT दिए, कितने IIM दिए, कितने एम्स दिए, और जो संस्थाएं कांग्रेस की सरकार ने बनाई थी वो तक इन्होंने बेच खाई। आज आपका रेलवे बिक गया, आपका एयरपोर्ट्स बिक गया, आज क्या बचा है? आज जो गरीब लोगों को, जो बुजुर्गों को पेंशन मिलती थी वो तक नहीं मिलती। बुजुर्ग ट्रेन में जाता था, उसकी कंसेशन मिलता था उसको टिकट में, वो तक आपने बंद कर दिया। आपने हर जो सुविधा एक सोशलिस्ट सेटअप में होता है जहां आपको हर तबके को साथ लेके चलना रहता है, वो सब आपने बंद कर दिया। आप हर चीज़ गरीबों की छीन के कुछ धन्ना सेठों को दे रहे हो, कुछ बड़े बिजनेस हाउसेस को सौंप रहे हो, अडानी अंबानी को सौंप रहे हो, पर एक आम आदमी की स्थिति आज क्या है ये बताइए। आज एक युवा आप जैसा क्या सोचता है? आज कुंठित है वो, उसके पास सब क्षमताएं हैं, पढ़ाई है, डिग्रियां हैं, पर उसको नौकरियां नहीं मिल रही। ऐसे में आज हर व्यक्ति सोचेगा कि मंदिर ठीक है, मंदिर तो जो सरकार रहती वो बनाता है, उसमें कौन सी बड़ी बात है, उसमें भी चंदा ये खा गए, उसका भी चंदा खा गए, राम जी को भी इन्होंने नहीं छोड़ा। वहां के भी आप हिसाब लगाएंगे तो उनके पास कोई हिसाब नहीं मिलेगा कितना चंदा इकट्ठा किया था इन्हें राम मंदिर के मामले में, तो कहाँ गया वो चंदा, वो तक ये सब डकार गए। तो ये वो लोग हैं जो राम जी को नहीं छोड़ते, तो आम आदमी की स्थिति तो आप समझ सकते हैं।
दीदी, न केवल इंदौर, न केवल madhya pradesh, बल्कि पूरे देश भर में कांग्रेस पार्टी के नेताओं का अपनी ही पार्टी छोड़कर बीजेपी में जाने का सिलसिला जारी है। डैमेज कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रही कांग्रेस पार्टी?
देखिए, मैं समझती हूँ कि ये जो दौर है इसमें भारतीय जनता पार्टी ये परसेप्शन बनाने में सफल रही कि कांग्रेस का कुछ नहीं हो रहा, कांग्रेस का कुछ नहीं हो रहा। वो उन्होंने एक माहौल बनाया और आप देखेंगे हर प्रदेश में उन्होंने एक मंत्रालय बना लिया है, जैसे एक सीनियर लीडर को काम सौंप दिया कि आप घेर के लाओ, आप दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के लोगों को घेर के लाओ, उनसे बात करो। मुझसे कई लोगों ने बात करी कि भाई आप आइए बीजेपी में आइए, और क्यों? मैंने कहा क्यों, मेरी विचारधारा का क्या होगा? मैं किसी पार्टी में हूँ, आज कांग्रेस पार्टी में हूँ तो एक विचारधारा के साथ हूँ। मेरी सोच है कि मैं उस विचारधारा मेरे लिए सब कुछ है, मैं उसको छोड़ के दूसरी विचारधारा में नहीं शामिल हो सकती। तो और जो लोग भी भाग रहे हैं, मैं समझती हूँ वो कुछ क्षणिक अपने सेल्फिश मोटिव्स के लिए, कुछ क्षणिक लाभ के लिए वो जा रहे हैं, जबकि कांग्रेस पार्टी ही एकमात्र पार्टी है जो इस देश के में हर नागरिक के लिए सोचती है और हर नागरिक के लिए संघर्ष किया है, सबको साथ लेके चलना चाहती है और इस देश का विकास करना चाहती है।
दीदी, इंदौर लोकसभा सीट के लिहाज से बात करें तो बीजेपी पिछले काफ़ी दिनों से देखने में आ रहा है कि चुनाव को लेकर एक्टिव मोड में है, जगह जगह संगठन की बैठकें हो रही, तैयारी पूरी है, लेकिन कांग्रेस पार्टी इस पूरे तैयारी में कहीं ना कहीं पिछड़ती भी नजर आ रही है। संगठन कहीं पर नजर नहीं आ रहा है, नहीं जो कैंडिडेट है उसके सपोर्ट में संगठन अपनी जो है कार्यक्रम इंदौर में चला रहा है।
ये देखिए, अभी तो अभी डिक्लेयर हुआ है हमारा कैंडिडेट और निश्चित ही क्योंकि उनका सिटिंग एमपी था बीजेपी का, तो उनकी तो मीटिंग चल रही थी, पर हमारा कैंडिडेट अभी डिक्लेयर हुआ है और ऐसा नहीं मीटिंग्स हुई हैं, मैं खुद गई हूँ गांधी भवन और मीटिंग्स चल रही हैं अभी भी, सब कैंडिडेट भी सबसे नेताओं से मिल रहे हैं, तो ऐसा कहीं नहीं है कि हमारी तैयारी नहीं।
दीदी, आखिरी सवाल, इंदौर लोकसभा सीट के लिए कांग्रेस पार्टी अपने आप को कहाँ पर देख रही है?
मैंने कहा कि हमारा नया कैंडिडेट है, बहुत ही एक्टिव एग्रेसिव कैंडिडेट है, जिसके कुछ सपने हैं इंदौर शहर के लिए, जो इंदौर शहर या इंदौर लोकसभा के लिए उसने कुछ सपने देखे हैं कि इंदौर का विकास कैसे करेगा। वो किसी नाम के पीछे या किसी झंडे के वजह से जीतने के ख्वाब नहीं देख रहा, वो अपनी मेहनत और अपने विजन के चलते ये ख्वाब देख रहा है कि इंदौर में जीत कर उसे यहाँ इंदौर की जनता की सेवा करना है, इंदौर का नाम रोशन करना है। तो ऐसे में कांग्रेस के पार्टी का हर वो कार्यकर्ता जो ईमानदार है आज कांग्रेस पार्टी के साथ खड़ा है, जिसे कहना चाहिए कि तीन जो एकदम खरा हमारा कार्यकर्ता है वो आज भी कांग्रेस के साथ ही। नेता इधर उधर जाते हैं पर कार्यकर्ता कहीं नहीं जाता, क्योंकि कार्यकर्ता उसूलों से बंधा हुआ है। तो वो कार्यकर्ता आज मेहनत करेगा, हम सब मेहनत करेंगे और बहुत ही आश्चर्यजनक रिजल्ट्स आप देखेंगे।
तो ये थी हमारे साथ महिला कांग्रेस की वरिष्ठ नेत्री shobha oza, जिनका कहना है कि इंदौर में इस बार जो है आश्चर्यजनक परिणाम सामने आएंगे और जिस तरह से कांग्रेस पार्टी और संगठन लगातार आपसी एकता और भाईचारे के साथ अक्षय बम के नेतृत्व में चुनाव लड़ रहा है, उसके कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी को सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। कैमरा पर्सन नीरज जावलिया के साथ मैं अशरफ मंसूरी, ACN Bharat, Indore.